हम कहाँ रहते हैं, किस मौहाल में रहते हैं और हमारे आसपास के लोग कैसे हैं, इसका बहुत बड़ा इफ़ेक्ट हमारे ऊपर ज़रूर पड़ता है। ठीक वैसे ही जैसे आप महकते परफ्यूम की दुकान के अंदर जाते हैं तो आप भी महकने लगते हैं, और अगर आप कोयले की खान के अंदर जाते हैं तो आपके कहीं ना कहीं कोयला ज़रूर लग ही जाएगा। अगर आप ज़िंदगी में कुछ करने की सोच रखते हैं, आपका कोई बहुत अच्छा ड्रीम या आपके लाइफ का कोई अच्छा गोल है जिसे आप पूरा करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप अपना माहौल देखिए और उसको खुद के अनुसार बनाइए। अगर आपके आसपास आपका मनोबल गिराने वाले लोग हैं कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, ये ऐसा है, वो वैसा है, तेरे में वो बात नहीं, ऐसी ऐसी बातें करने वालों से तुरंत दूर हो जाइए। ऐसी निगेटिव सोच का आपके अंदर इसका बहुत ही बुरा असर डालती है। इससे आपके अंदर का जो जुनून है, जो मोटिवेट है, वो डगमगाने लगता है और आप खुद को अंदर से कहीं ना कहीं ये ज़रूर सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि यार हाँ, उसने सही बोला, शायद मैं ऐसा नहीं कर सकता या नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपके आसपास ऐसे लोग हैं जो आपका मनोबल बढ़ाते हैं, आपको हमेशा मोटिवेट करते हैं कि नहीं तुम ऐसा ज़रूर कर लोगे, कोशिश करो, ज़रूर सफल होगे, तो सच में आपके अंदर एक नई एनर्जी आ जाती है। आप खुद के अंदर से एक अलग टाइप का ट्रस्ट पाते हैं और सच पूछिए तो आपकी मेहनत के साथ साथ इन सब का बहुत ही बड़ा इफेक्ट पड़ता है आपकी लाइफ में। इसलिए आप हमेशा ऐसा माहौल ढूंढिए या बनाइए जो आपके लिए पॉजिटिव हो, आपका मनोबल बढ़ाता हो, और ऐसे लोगों को दूर कीजिए अपनी लाइफ से जो हमेशा आपको नीचा गिराने की सोच से आपका हमेशा मनोबल गिराते रहते हैं। क्योंकि कोई भी नाव की स्पीड तभी पकड़ती है जब आप तेज़ी से पतवार को चलाते हैं। ठीक वैसे ही हमारे आसपास के लोग, माहौल और लोगों की सोच का असर भी धीरे धीरे हमारे अंदर कहीं ना कहीं होने लगता है। तो अब मैं अतुल इजाज़त चाहूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल Atul Motivation Zone को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।